Types of sentences, sentences किस किस तरीके के हो सकते हैं, इनको बोलने का तरीका है, उसके हिसाब से ये Active और Passive दोनों हो सकते हैं। Active passive देखिएगा, यहां पर है संजय ब्रोक द ग्लास, यानी कि संजय ने ग्लास को तोड़ा। यहां पर है the glass was broken by Sanjay, यानी कि ग्लास को संजय ने तोड़ा, यस ग्लास संजय द्वारा तोड़ा गया। इसमें हुआ एक है कि पहली लाइन में, पहला जो सेंटेंस है उसमें सब्जेक्ट संजय है, लेकिन अगले ही लाइन में सब्जेक्ट बदल गया है ग्लास। ठीक है, ब्रोक तो सेम रहा, यानी कि दोनों का एक्शन या वर्ब तो सेम रहा, तो वर्ब दोनों का सेम है लेकिन सब्जेक्ट बदल गया। तो हुआ यह है कि Active में संजय ये एक्शन कर रहा है, ये काम कर रहा है, संजय ने ग्लास को तोड़ा ना, लेकिन जो passive voice में है इसमें जो सब्जेक्ट है वो एक्शन कर नहीं रहा, बल्कि एक्शन इस पे हो रहा है। बस यही अंतर है। क्लियर क्लियर है? देखिए, जो active voice होती है जिसमें जो सेंटेंसेस जिसमें सब्जेक्ट काम करता है या सब्जेक्ट क्रिया करता है, सब्जेक्ट कौन सा हो सकता है, मैं, आप, कोई भी वस्तु, कोई भी थिंग, वो कोई काम करती है तो इसका मतलब वो एक्शन कर रही है। ठीक है, लेकिन जो passive Voices होते हैं उसमें जो सब्जेक्ट है वो एक्शन नहीं करता, उस पर एक्शन होता है। जैसे देखिएगा, the the glass was broken by Sanjay, तो ग्लास टूटा ना, इस पे एक्शन संजय ने किया है। आपको मैं कुछ और सेंटेंसेस बताता हूं। She wrote a letter, अब शी इसमें क्या हो गया सब्जेक्ट, रोट हो गया वर्ब और ऑब्जेक्ट हो गया लेटर। ठीक, अब आप क्या करिए, बहुत ही आसान तरीका है अगर आप Active को Passive में चेंज करना चाहें तो। देखिए ये जो लेटर है ऑब्जेक्ट, इसको आप इधर ले आइए और शी को इधर ले आइए, तो शी तो नहीं रहेगा, letter was written by she तो नहीं होगा, letter was written by her होगा। तो a letter was written by her. मैंने क्या किया, ये है आपका सब्जेक्ट, ये है ऑब्जेक्ट और ये है वर्ब। सब्जेक्ट वो होता है जो क्रिया करता है, आदमी, इंसान या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी चीज हो सकती है। लेटर भी इसी तरीके से हो सकता है, आदमी हो सकता है, कोई सामान हो सकता है। वर्ब क्या होता है, कोई क्रिया होती है। तो आप इसकी जगह एक्सचेंज कर दीजिए और उसी तरीके से फॉर्मेशन कर दीजिए या उल्टा करिए। अगर passive voice है, इसमें क्या है, ये आपका सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, इसको बदल दीजिए, यहां ले आइए, इसको यहां ले आइए, तो क्या होगा, ये Active से Passive में बदल बदल जाएगा, Passive Active में बदल जाएगा। चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं। ही ओपन द डोर, तो ही मतलब हो गया सब्जेक्ट, ओपन हो गया वर्ब और डोर हो गया ऑब्जेक्ट। बदल दीजिए, the door was opened by him, he तो नहीं होगा क्योंकि सेंटेंस भी देखना है। यहां पर Mohan played the flute, Mohan subject है, फ्लूट ऑब्जेक्ट है, प्लेड आपका इसमें एक्शन है, क्रिया है, वर्ब है। तो flute was played by Mohan, the flute was played by Mohan. ये Active और Passive होता है।